हेलो गाइस, welcome back, मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम Rameswaram आए हैं। ये Tamilnadu की madurai में स्थित है। भारत में जो मौजूद बारह ज्योतिर्लिंग है उनमें से ग्यारह नंबर का ज्योतिर्लिंग है Rameswaram. जो चार धाम है उनमें से तीन नंबर का धाम है Rameswaram. अगर आप Rameswaram के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए, मैं टोटल इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। आप कहाँ रुक सकते हैं कम पैसे में, कम बजट में, कैसे फुल Rameswaram घूम सकते हैं और Rameswaram का जो पूरी sachi kahani है हम बताने वाले हैं। प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। Rameswaram की जो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है वो है mandapam. mandapam से मंदिर तक आपको आने के लिए अठारह किलोमीटर दूरी का सफ़र तय करना पड़ेगा आपको। नहीं तो आप ramnathpuram आ सकते हैं, उधर से आपको बावन किलोमीटर लगेगा। आप एग्जिटी तक पहुंच जाएंगे रेलवे स्टेशन से, तो उधर बस आपको मिल जाएगा, आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से आ सकते हैं। नहीं तो आप Tirupati से भी जा सकते हैं, आपको छः सौ छः किलोमीटर लगेगा। नहीं तो kanyakumari से भी आ सकते हैं, तीन सौ किलोमीटर है। नहीं तो आप अगर Meenakshi मंदिर के लिए उधर से आप आ सकते हैं, madurai Meenakshi से, तो आपको एक सौ बहत्तर किलोमीटर लगेगा, आप बस से भी आ सकते हैं। Pamban Bridge Tamilnadu राज्य के पंबन द्वीप के मुख्य भूमि में mandapam से जुड़ने वाले एक रेल सेतु है। नाइनटीन इलेवन अगस्त से इसका काम बनाना शुरू हो गया था और इसका उद्घाटन नाइनटीन फोर्टीन फरवरी को कंप्लीट हो गया था, इसका उद्घाटन हो गया था। ये ब्रिज ramnathpuram डिस्ट्रिक्ट की Rameswaram की dhanushkodi aayarland को जाके जुड़ती है। ये जो ब्रिज है ये समुद्र के बीचों बीच बनाया गया है और ये ब्रिज का जो लंबाई है two point six five kilometre है। यह है Rameswaram की dhanushkodi. ये एक रहस्यमय सुनसान इलाका है। इधर वीडियो बनाने के लिए मैं अकेले पैदल पाँच किलोमीटर आई हूँ, क्योंकि इधर गाड़ी नहीं रुकता, फुल लास्ट तक गाड़ी चला जाता है। ये जगह पहले बहुत बड़ा टूरिस्ट प्लेस था, देश विदेश से लोग इधर आते थे। srilanka और इंडिया के बीच इधर बिजनेस होता था। इधर पहले hospital, lodge, temple, church, post office, hotel आदि सब कुछ था। लेकिन नाइनटीन सिक्सटी फोर दिसंबर ट्वेंटी टू से ट्वेंटी फाइव के बीच जो चक्रवात हुआ था समुद्र में, उसमें सब कुछ तहस नहस हो गया। तीन पीढ़ी तक कोई जिंदा नहीं बचा, सब लोग मर गए। किसी को कोई कांधे देने वाला नहीं था, ना तो किसी को पिंड देने वाला था। उसके बाद जिसने भी इधर आके रहने की कोशिश की, हिम्मत दिखाई, उसकी हिम्मत टूट गई। उनको अजीब अजीब आवाज़ आ रहा था। फाइनली वो Tamilnadu की गवर्नमेंट ने इसको ghost टाउन डिक्लेयर कर दिया। शाम पाँच होने के बाद इधर किसी को रहने की परमिशन नहीं है, सबको इधर से निकाल दिया जाता है।
ये है Ram Setu. Rameswaram से धनुषकोडी थर्टी किलोमीटर दूर है। हर आधे घंटे में आपको बस मिल जाएगा धनुषकोडी से Rameswaram और Rameswaram से धनुषकोडी के लिए। शाम पाँच बजे इधर बंद हो जाते हैं Ram Setu को आने के लिए, तो उसी हिसाब से आपको जाके आना पड़ेगा। इधर लेडीज़ के लिए बस जो टिकट है फ्री है। जब वो भगवान राम ने समुद्र से रास्ता मांगे थे लंका को जाने के लिए, तब समुद्र ने मना कर दिए थे। तो भगवान राम ने गुस्सा करके जब ठान लिया ब्रह्मास्त्र प्रयोग करके समुद्र को सुखाने के लिए, तब समुद्र ने उनसे माफ़ी मांगा थे और बोले थे आपके साथ जो nal nil है उनको श्राप मिला है, अगर वो कोई भी सामान छुएंगे तो वो पानी में डूबेगा नहीं, तैरेगा, तो आप उनकी मदद से लंका के लिए सेतु बनाकर आराम से जा सकते हैं। उसके बाद भगवान राम ने इधर भगवान जो Hanuman थे उनको इधर निर्देश दिए थे Ram Setu बनाने के लिए। इधर सेतु का स्टार्टिंग पॉइंट है। जब लंका जय करने के बाद भगवान राम ने रावण के भाई विभीषण को राजा बना के वापस आ रहे थे, तो विभीषण ने उनको बोले थे सुरक्षा की दृष्टि से आप जो लंका को जुड़ने वाली सेतु वो आप नष्ट कर दीजिए। उनका रिक्वेस्ट रक्षा करके भगवान ने अपना धनुष से तीर निकाल के इधर जो सेतु था उनको नष्ट कर दिए थे, डुबा दिए थे। इसलिए इस जगह का नाम धनुषकोडी है। अगर आप Rameswaram के लिए प्लानिंग करते हैं तो फास्ट आप धनुषकोडी चले जाइए मॉर्निंग को, उधर देख के आप वापस आके रामपाद भी देख सकते हैं, जिधर भगवान राम ने लंका के लिए आइडिया लगा रहे थे किधर से हम सेतु बनाएंगे तो जल्दी लंका में पहुंच सकते हैं। उनका जो पैर का निशानी है वो उधर है, आप रामपाद देख सकते हैं। वो मंदिर से बस तीन किलोमीटर दूरी पर है। एक किलोमीटर दूरी पर है panchamukhi Hanuman का मंदिर। उधर nal nil का पत्थर भी मौजूद है जो पानी में तैरता है, उधर भी जाके आप देख सकते हैं। और हमारा जो राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम, उनका घर, उनका जो म्यूजियम बस तीन किलोमीटर दूरी पर है, तो आप गाड़ी करके ऑटो करके आराम से जा सकते हैं। नहीं तो आपको रेंट में बाइक मिलेगा, स्कूटी मिलेगा, वो छः सौ से बारह सौ रुपये लेते हैं। नहीं तो आप ऑटो रिजर्व करके भी अठारह सौ वो लेते हैं, वो आराम से घूम के आप दे सकते हैं। उसके बाद आप लास्ट में Rameswaram के मंदिर में जाइए, स्नान वगैरह करके मंदिर जाइए। ऐसे करेंगे तो आप फुल कवर कर पाएंगे सब कुछ। ये है panchamukhi Hanuman mandir. ये Rameswaram mandir से मात्र एक किलोमीटर दूरी पर है। अगर आप चाहें तो पैदल भी जा सकते हैं मंदिर से, नहीं तो आप शेयरिंग ऑटो में अगर जाएंगे तो आपको मात्र बीस रुपये लगेगा। आपको इधर जाके एक बार ज़रूर देखना चाहिए। इधर खास बात यही है, पानी में तैरने वाला पत्थर इधर मौजूद है। कहते हैं कि जो लंका के लिए सेतु बना गया था, nal nil के द्वारा छुए गए पत्थर इधर मौजूद है। इधर का पत्थर को अगर आप हाथ लगा के देखेंगे वो आपको अजीब सा फील होगा। शायद आपने ज़िंदगी में ऐसा पत्थर नहीं देखे होंगे, ना तो कभी छुए होंगे। Rameswaram mandir की चारों तरफ आपको लॉज, होटल सब कुछ आराम से मिल जाएगा। आपको गाड़ी पकड़ के ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आप पैदल जाके भी आराम से पा सकते हैं। अगर आप कम बजट में रहना चाहते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप या तो छत्र में रुक जाइए, नहीं तो धर्मशाला में। आपको अगर आप बैचलर है तो आपको रूम नहीं मिलेगा। अगर आप ग्रुप में गए हैं या तो फैमिली के साथ गए हैं तो आपको आराम से रूम मिल जाएगा। पर हेड को सौ रुपये वो लेते हैं एक नाइट के लिए, तो आराम से वो आप ले सकते हैं। नहीं तो आप अकेले अगर हैं तो आप लॉज में रुक सकते हैं। मिनिमम आपको छोटा लॉज में छोटा रूम अगर लेंगे तो मिनिमम आठ सौ रुपये आपको लग जाएगा। अब इधर से आपका सारे चप्पल, लगेज, मोबाइल सब कुछ छोड़ के आप जा सकते हैं। लॉकर का फैसिलिटी है। इधर से आप अग्नितीर्थम जा सकते हैं। उधर स्नान करके भिगे हुए कपड़े में आपको बाईस कुंड का दर्शन करना चाहिए। मंदिर के अंदर भी कपड़ा चेंज करने फैसिलिटी है, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी आप स्नान करके अग्नितीर्थ में पहले रूम में आ जाइए, कपड़ा चेंज करके उसके बाद मंदिर में दर्शन के लिए चले जाइए। उधर तो भीगे कपड़े में एंट्री नहीं है, दर्शन आपको करने नहीं दिया जाएगा। आप कपड़ा लेके जाएंगे तो ठीक से पूजा नहीं कर पाएंगे, कपड़ा भी गीला हो जाएगा। तो इससे तो बेहतर है आप कपड़ा छोड़ के ही लॉकर में जाइए, उसके बाद आके कपड़ा चेंज करके बाईस कुंड में स्नान करके वापस कपड़ा चेंज करके दर्शन के लिए जा सकते हैं। बाईस कुंड में जो खास ये है वो सात नंबर और बाईस कुंड का वो बहुत ही ज़्यादा महत्व है। सुबह काशी से डेली डेली पानी आता है Train से, उसके बाद उधर से एक हाथी के माध्यम से पानी लाके बाईस कुंड में डाला जाता है। उसके बाद बाईस कुंड में पानी लेके हर कुंड में थोड़ा थोड़ा करके डाल देते हैं। इसलिए सुबह आठ के बाद स्नान करने से ज़्यादा अच्छा रहता है। ये बाईस कुंड का कहानी यही है, जो भगवान राम ने सेतु बनाए थे लंका के लिए बानर सेना की बानर सेनाओं के माध्यम से, तो उनको बड़ी प्यास लगी थी। उनकी प्यास बुझाने के लिए वो बाईस कुंड का निर्माण किए थे, क्योंकि समुद्र का पानी तो नमक वाला है, वो नहीं पी सकते थे। इधर मीठा जल है, इसलिए इधर स्नान करने से ज़्यादा पुण्य मिलता है।
इधर मंदिर जो खुला रहने का टाइम है वो सुबह पाँच बजे खुलते हैं, फिर एक बजे बंद हो जाता है, फिर तीन बजे खुलता है रात को नौ बजे तक। इसी हिसाब से आप आराम से जाके सब कुछ देख सकते हैं। अगर एक दिन का प्लानिंग आप कर रहे हैं तो आराम से Rameswaram में जितना स्थान है आप सब कुछ देख सकते हैं। अग्नितीर्थम का खास यही है, जब भगवान राम शिवलिंग को स्थापन किए थे उससे पहले वो इधर ही स्नान किए थे, इसलिए ये अग्नितीर्थम बहुत ही खास है। सब लोग आके इधर ही फर्स्ट स्नान करते हैं, इसलिए उनको ज़्यादा पुण्य मिलता है। इसलिए पहले आपको अग्नितीर्थ में जाना चाहिए। स्नान कर जो बाईस कुंड में स्नान के लिए दूसरा आपको एंट्रेंस है, वो भगवान का दर्शन के लिए भी दूसरा एंट्रेंस है, वो देख के आपको जाना पड़ेगा। ये देखिए वो अग्नितीर्थम है, इधर आके आप आराम से स्नान करके जा सकते हैं। दुनिया की हर मंदिर में पहले भगवान गणेश को पूजा किया जाता है, लेकिन ये दुनिया का एक पहली मंदिर है जहाँ Hanuman जी को पूजा किया जाता है फर्स्ट। Rameswaram मंदिर में दो शिवलिंग को पूजा किया जाता है, उसका कारण मैं बता देती हूँ। जब भगवान राम ने रावण को मार के लंका जय करके वापस आए, तब उनको कुछ मुनि ऋषि ने बोले कि आपको ब्रह्महत्या का पाप लगा है, क्योंकि जो रावण था वो एक ब्राह्मण था। इसके लिए आपको दुनिया में जितना पवित्र नदी है सारे नदी में स्नान करके आपको एक शिवलिंग का स्थापना करके पूजा करना चाहिए, आराधना करना चाहिए। इसके लिए भगवान राम ने शिवलिंग लाने के लिए Hanuman को भेजे थे। Hanuman कैलाश में शिव का आराधना करके उनका कृपा पाके जब शिवलिंग लेके आए तब तक बहुत देर हो चुकी थी। शुभ मुहूर्त निकलना जाए इसकी डर से माता सीता ने समुद्र की रेत से शिवलिंग बना दी और भगवान राम को सौंप दी। सही समय पे भगवान राम ने उनको स्थापना कर लिए थे। जब Hanuman वापस आके देखे तब तक वो स्थापना हो चुका था शिवलिंग, इसलिए वो बड़े क्रोधी हो गए और दुखी भी हो गए। भगवान राम ये देख के उनको बोले कि आप वो माता सीता के द्वारा जो बनाया गया शिवलिंग है आप उसको उखाड़ दीजिए, मैं आपका द्वारा जो लाया गया शिवलिंग को स्थापना कर देता हूँ। Hanuman जब ये बात सुन के कोशिश की, वो बेहोश होकर जाके गंधमार्दन पर्वत पर गिर गए। जब उनको होश आया वो बड़े लज्जित हुए और वो अपने किए पर बड़े शर्मिंदा हुए, अपनी गलती का एहसास हुआ। उसके बाद भगवान राम ने उनके द्वारा जो लाया गया शिवलिंग को माता सीता के द्वारा बनाया गया शिवलिंग के पास स्थापना कर दी। माता सीता के द्वारा जो शिवलिंग है उसको रामलिंगम और Hanuman द्वारा जो शिवलिंग है उनको विष्णुलिंग के रूप में पूजा जाता है Rameswaram में। Rameswaram का मंदिर को दक्षिण भारत का काशी कहा जाता है। ये Rameswaram मंदिर का जो गलियारा है विश्व का सबसे बड़ा गलियारा है। इधर एक नंदी मूर्ति है जिसका ऊंचाई है बारह सत्रह फीट है, उसका चौड़ाई है बारह फीट। और ये जो मूर्ति है ये चूने के पत्थर से बनाया गया है। ये जो Rameswaram का मंदिर है इसको बनाने के लिए srilanka से पत्थर लाया गया था। माना जाता है कि उत्तराखंड की जो गंगोत्री है उधर से जल लाके अगर शिवलिंग के ऊपर चढ़ा जाए वो कुछ विशेष महत्व है। और यही भी कहा जाता है इधर माता दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था। ये जो मंदिर है पंद्रहवीं शताब्दी में राजा उड्डयन सेतुपति एवं नागौर निवासी वैश्य ने चौदह सौ पचासी में अठारह फीट ऊंचाई का जो गोपुरम है उसका निर्माण किया था। इस मंदिर में जो गोपुरम है वो निर्माण किया था। सोलहवीं शताब्दी में जो दक्षिण का जो दीवार है वो तिरुमलाई ने बनाए थे। अगर मंदिर के अंदर आप जाएंगे तो तिरुमलाई एवं उनका जो पुत्र थे उनका मूर्ति है। सोलहवीं शताब्दी में madurai के राजा विश्वनाथ नायक के द्वारा जो उनका जो अधीनस्थ थे राजा उड्डयन सेतुपति कट्टतेश्वर जो नंदी मंडप का निर्माण किए थे। वर्तमान जो Rameswaram का जो मंदिर है जिस रूप में आप देख रहे हैं उसका निर्माण सत्रहवीं सत्रहवीं शताब्दी में किया गया था। जो राजा थे रघुनाथ किलावत वो निर्माण करने के लिए मंदिर को आज्ञा दिए थे। ये मंदिर का जो ऊंचाई है वो हज़ार फीट है और छः से पचास फीट है उसका चौड़ाई। चालीस फीट के दो पत्थर बराबरी हिस्से में लगाया गया है। और ये मंदिर उत्तर से दक्षिण एक सौ सतानवे मीटर और पूर्व से पश्चिम एक सौ तैंतीस मीटर का है। अगर मेरी वीडियो की जानकारी आपको थोड़ी भी सी भी अच्छी लगी, पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।